हेलो गाईज मेरा जिन्द कुछ वाहाद तो गाईज आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ चौमिन उबालने का विलकुन परफेक्ट तरीका की हिलवाई लोग कैसे चौमिन उबालते हैं तो गाइस मैं बड़ी कॉंटिटी में उबालने वाला हूँ क्योंकि आज मेरा आडर है तो मैं लगबग 10 से 12 किलो चौमिन बॉयल करने वाला हूँ और हम पानी का खौलने का वेट करेंगे और जब पानी अच्छे तरीके इधको खौनने लगेगा उसके बाद हमको देखे पानी में कुछ भी मिलाने की कोई जरूद ने उसके बाद हम इसमें चौमिन खोल के एक साथी सबको एड़ करदेंगे मतलब कि पढ़नी से बाहर करके एक साथी पूरी उसके बाद एकpopular अच्छे तरीकnaire को करेंगे नीचे से उपर अराम से चलाते हुए ज्यादा तोड़ना नहीं है चौमिन खुम को अच्छे तरीके चलाते हुए इसको मिक्स कर लेंगे नीचे उपर mix करने में क्या होता जिसे आपने डाला और नीचे की चौमीन आपने नीचे इपड़ी रहने दी उपर की उपर कर दी तो ये जो है नीचे की पक जाएगी है उपर की कच्ची रह जाएगी अच्छे तरीके उप चलाते हुए इसको mix कर लेंगे अलग अलग भी कर लेंगे इसी सेम प्रोसेस से आप लोगों भी करना है गाई देखे मैं एक दबा के देख ले रहा हूँ पकी की नहीं ते लगबग की देखे पक चुकी है जादा से यादा वक्स लेती है लगबग की छे से साथ मियट लेती है पकने में उसके बाद मैं इसी बगवने में पानी डाल दे रहा हूँ मैंने याप दो बड़े डिबबे से पानी डाला हुआ है पानी डालने क्या होगा कि चौमिन बिलकुन हमाई इसका जो लार होगा वो बिलकुन एकदम अलग अलग हो जाएगी चौमिन अब नेक्स नहां पे हम सूती कपड़ा लेंगे और सारी चौमिन को अपनी हम उसी में पलट देंगे पानी जरूर डाल दिएगा पानी डालने इसका होता है पूरी चौमिन एकदम अलग-अलग हो जाती है इसका जो लार होता है वो निकल जाता है अच्छे तरीके इसको दो से त्रीम नेट रुकते हुए हिलाते हुए इसका पूरा पानी बाहर कर लेंगे उसके बाद एक नेक्स नहां बड़ा जो है हमने या पे बोरी का काट के विछाया हुआ है बड़ी सी जगा में फैन के नीचे ही करिएगा जादा अच्छे रहाएगा तो फैन के नीचे हम इसको चौमिन को फैला देंगे उसके बाद ऑईल छिलकते हुए इसको अच्छे तरीके से चारो तरह फैला देंगे मतलब इस अच्छे तरीके से ठंडी हो जाए और आइल आपको खुब अच्छे तरीके देखिए लगाना है मैं याप छुड़काव कर रहा हूँ आइल का रिफाइंड आइल ही लगाईएगा इसमें अच्छे तरीके से चलाते हुए इसको खुब जर्या लेंगे इसी तरीके से आप लोगों को भी सेम प्रोसेस करना है अच्छे तरीके से हिलाते हुए सबको अलग अलग कर लेंगे मतलब कि कहीं पे ढोका टाइप का न रह जाए तो लगवग देखिए गाईस ठंडी हो चुकी चौमीन हमारी सब्सक्राविश्न परकते से चौमीन हें प्रोसेस अप लोगों को लग परफेक्ट उबलेगी आज का वीडेंगे आप लोगों को अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक करना ना बूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिएगा क्योंकि मैं आप लोगों के रिए ऐसी अनुकी अनुकी रेस्पी लाता रहता हूँ औब अब बेल आइखन भी जरूर क्लिक कर लिएगा क्योंकि मेरी सबसे पहली वीडियो की अपडेट आपको मिल जाए बाई गाईज मिलते हैं नेक्स वीडियो में